मैंने अपनी पिछली वाली वीडियो में कहा था कि यार कहानी बहुत नाजुक मोड पे आगी है और इसमें थोड़ी सी भी उंच नीच होना हमारे एक दिल को ठेस पहुचा सकती है खैर 12 एपिसोड एटैक ओन टैटन के फाइनल सीजन के 12 एपिसोड आया है अब तो मेरे दिमाग में एक ही सवाल बार बार आ रहा था कि यार ये जो एरन है इसके अंदर इतना ड्रास्टिकली चेंज कैसे आ गया ये ऐसा कैसे बन गया तो इसका थोड़ा बहुत जवाब आपको इस एपिसोड में देखने को मिल जाएगा देखने का सुनने को मिल जाएगा जब येलिना ये कहती है कि वो एरन से secretly मिले थी उसने उससे बात की थी अब ये नहीं बताए कि उसने उससे क्या बात की थी क्या conversation होई थी वो तो चलब एपिसोड आएंगे तो उनमें पता चल जाएगा लेकिन वो जब इससे बताती है कि यार कोई और उसकी बात नहीं लंगामा उठाया है ये सारा का सारा जो उसने किया कराया है ये एलिना का और येलिना जो है वो जैक के किसारे पर चल रही है अब तो देखो यार आने वाले एपिसोड बताएंगे कि क्या येलिना ने जो किया या फिर जो हमें दिखाया गया वो सही था और जो मतलब जो पांगा नहीं पड़ी है सिर्फ और सिर्फ ऐसे शक हो रहा है कि यार ये इंसान इतना सीधा तो है नहीं कि आएगा और पहले मारले लोगों को दोखा देदेगा पैरेडेज लोगों के पास आ जाएगा कि मैं हां मैं तुमारी हैल्प करना चाता हूं मुझे कही ना कहीं इसम को चुपाया जा रहा था इसके बारे में इतना कुछ नहीं दिखाया आ गाया अब देखो दिखाया कम गए इसको कम डिखायागा। बावजुद की बहूं की कम दिखाने के बावजूद also सीर्फ इसी का नाम है एरन ऐरनस आरन की चर्चा हो रही है are एलेडीन लोगों को एक तरीके से खरत्रा तो महारले लोगों से है क्योंकि वो जल से जल इनके उपर हमला करना चाहते हैं एक तरीके से एलेडीन लोगों को अपने अंदर ही वो ग्रूप में बढ़ चुके हैं बठवारा हो चुका है अब कुछ लोग जो है वो एरन को सपोर आर्मी में जो लोग हैं वो Aaron के खिलाफ हैं वो चाहते हैं कि Aaron jail में ही रहे कहीं पर ये बात मिकासा कहती हुई हमें दिखती है कि Aaron का कहीं ये founding titan लेना तो नहीं चाहते हैं जो जो आर्मी है वो लेना तो नहीं चाहती है देखो टेंशन बढ़ती जा रही है, टेंशन इसलिए बढ़ती जा रही है कि हाँ एक तरफ मार ले त्यार करा है एलेडिन यानि पैरेडिस आइलेंड पर हमला करने के लिए और वो और दूसरे देशों को अपने साथ मिला कर इनके ओपर एटेक करने को भी तैयार है और वहीं एरेडिस यानि पैरेडिस के जो लोग हैं उनके बीच में दरार आ चुकी है यार एक तरफ जो लोग हैं वो एरन का साथ दे रहे हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि हम एरन के वे से अपनी अजादी या अपना फ्यूचर डिसाइड करें अपना फ्यूचर डिसाइड करे यार मेरे पास वो शब्द नहीं है मैं आप लोगों को इसकी खुबसूरती बता सको कि कमाल की Attack on Titan का जो ये एपिसोड आया है 12th एपिसोड भाई साब क्या कहानी आई हमारे सामने जैसे जिस चीजे निकल के आ रही है बहुत कमाल की है और 12th एपिसोड के एक खतरनाक सिम की बात करूँ जहां पर Blast होता है यहां पर Army के जो Chief है मुझे नाम यार निया रहा उनकी यहां पर Death हो जाती है और इस Death में हाथ होता है Aaron का Aaron को पता था कि भाई वहां Bum लगा हुए है और वहां पर Blast होगा और Aaron निकल के बाहर चला जाता है जेल से निकल के भाग जाता है मैं यह निका हूँ है जो चीज की वो गलत की या सही की देखो जो चीजें चल रही है वो जो इसके makers है वो अच्छे से represent कर रहे है हमारे समने और बहुत अच्छा सा एक intensive eye जो बहुत कमाल का इससे यह पता चलता है कि आने वाले जो एपिसोड होंगे Attack on Titan के वो कितने जादा खतरना होने वाले है Aaron अपने वे से मारले लोगों से निपटना चाहता है अब वो Jack के पास जा रहा है अब देखो यार पता नहीं क्या होगा Jack उसके क्या पता उसने उसका brainwash कर रहा है या उसका use कर रहे है जो Jack है अब वो तो देखो अब एपिसोड आएंगे वही यह बताएंगे कि actual में क्या कहानी बनती है बट अभी बहुत ज़्यादा curiosity फिर से हो गए गया अब क्या होगा कहानी कैसे किस mode पे जाके रुकने वाली है सारी चीजें जानना चाता हूँ अब किस level पे उनके relation चले गई है Aaron बगाहुत करने पर आ गया है वो अपने लोगों की नहीं मान रहे है वो अपने way से लोगों को बचाना चाता है और लोग उसका साथ भी दे रहे हैं उसका एक group बन गए बहुत बड़ी है एक story हमारे सामने निकल कर रही है अगर आप लोगों नहीं एपिसोड देख रहे है तो please comment करना कि आप लोग क्या सोचते है और आपके thoughts क्या है इसके बारे में कि आने वाले time में आने वाले एपिसोड में क्या होगा और जिन्होंने नहीं देखा तो तुम मैं बता दूँ कि एक बहुत बड़िया series मिस कर रहे है जाकर अभी देखना शुरू को इसके first season से और भाई साब ये वाले एपिसोड भी नहीं देखा तो इसको भी देखो तो बसाज के लिए इतना है रखते हैं इस वीडियो में thanks for watching this video मिलते हैं next video में जैहिंद